ये लो भी आर्या की आ गई आज रॉकिंग कम बाउंसिंग चेयर में जिसको कह सकता हूँ। इसी का आज हम वीडियो डिटेल में बनाने वाले हैं। Goyal's कंपनी का ये प्रोडक्ट है। तो चलो वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो दोस्तों वो रही बेबी और ये बेबी के लिए एक नई चीज़ आ गई है। मल्टी फंक्शनल 12 in 1 लिखा हुआ है, goyal कंपनी की है और अमेज़न से हमने इसको ऑर्डर किया है। तो बॉक्स का जो टोटल वेट है वो लगभग साढ़े पाँच किलो है। आइटम का वेट जो है चार किलो नौ सौ ग्राम, मतलब लगभग पाँच किलो का जो है आइटम है। और इसको बॉक्स को खोल लेते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ खास है इसमें, कि 12 in 1 है भी या नहीं है और क्या क्या फंक्शन कैसे किस किस तरीके से काम करते हैं वो भी आपको डिटेल में दिखाएंगे। तो चलिए पहले सबसे पहले बॉक्स ओपन करते हैं और दिखाते हैं इस बॉक्स में हमें क्या कुछ मिलता है। वीडियो तो भैया ये कुछ सामान बॉक्स में निकला, इसके साथ एक ये यूज़र मैनुअल टाइप में कुछ कह सकता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है कि मतलब किस किस तरीके से इसको यूज़ किया जा सकता है। एज ए फीडर इसको यूज़ किया जा सकता है, कैरी करने के लिए लेके जा सकते हैं, Baby Seat बना के छोड़ सकते हैं इसको, Car Seat भी बना सकते हैं, बाथिंग के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। ऊपर का मटेरियल हटा के नीचे ये प्लास्टिक का रह जाएगा। Rocking as a rocking chair भी यूज़ कर सकते हैं। म्यूज़िक मतलब इसमें दिया हुआ कोई फंक्शन वो देखते हैं। स्टोरेज के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। बेसिकली इसमें स्टोरेज की जगह दी होगी साथ साथ। ये तो मतलब बस बढ़ाने के लिए बता दिए हैं फीचर इसके। और swing मतलब झूले की तरह इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। यहाँ पे mosquito net भी इसमें दिया हुआ है और प्रेम में भी रखा जा सकता है इसको, और साथ में भैया एज ए bouncer भी यूज़ किया जा सकता है। तो एक ये वाला फीचर जो है, एक ये वाला कैरिंग करने वाला और दूसरा Car Seat के लिए भी यूज़फुल है या नहीं है, वो चीज़ हम देखेंगे। अगर बात की जाए प्राइस की तो यहाँ पे एमआरपी जो है अट्ठाईस सौ रुपये लिखा हुआ है, ये अमेज़न पे लगभग पंद्रह सौ रुपये के आसपास आपको पड़ता है। प्राइस में वेरिएशन आती रहती है, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, अगर आप खरीदना चाहो तो भैया वहाँ से खरीद सकते हो। चलिए इसकी जो पन्नियाँ वगैरह हटा लेते हैं और दिखाते हैं पास से आपको। तो भैया इस पैकेजिंग ओपन करने के बाद ना यहाँ पे तीन चीज़ें निकलती हैं। पहला तो ये स्टैंड है, इसके ऊपर फिट करके दिखाते हैं। मेन ये शीट है जो किस तरीके की बनी हुई, पहले मैं इसी को दिखा देता हूँ। और तीसरी जो आइटम है ना वो ये वाला बॉक्स है जिसके अंदर मतलब आप सामान वगैरह रख सकते हो। इसमें क्या क्या सामान रखा है वो भी मैं खोल के दिखाता हूँ। पहले ये ज़रा मेन यूनिट जो है ना इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो फैब्रिक दिया हुआ है ना, जो गाड़ियों में सीट का कवर नहीं होता वैसे वैसे कुछ फीलिंग आ रही है यहाँ पे। और कलर थोड़ा मतलब अजीब सा है, पता नहीं ये भी हो सकता है कि ये मैला ना दिखे शायद, इसलिए ऐसा रखा गया है। ये Soft वाला मटेरियल है, स्पंजी टाइप है थोड़ा सा यहाँ पे। और ये वाला मटेरियल जो आप देख सकते हो ना, ये कॉटन बेस्ड फैब्रिक है थोड़ा सा। और यहाँ पे भी सेम ऐसा ही कुछ, मतलब ये ऊनी कॉटन सा कुछ मिक्स है। बाकी मैं पास से दिखा देता हूँ, शायद आपको ज़्यादा समझ आ जाए। ये ये ऐसा मटेरियल है यहाँ पे, थोड़ा ऊनी टाइप सा है। यहाँ पे भी सेम ऐसा सा कुछ मटेरियल है, जैसे सर्दियों में वुलन टाइप सा मटेरियल है ये। कोने पे जो है बिल्कुल कॉर्नर्स हैं उन पे ये एक लेयर सी दी हुई है एडिशनल। यहाँ पे एक कपड़ा एक्स्ट्रा दिया हुआ भी है जिससे बच्चा अगर सो रहा हो तो उसको कवर वगैरह करने के लिए। एक जो नेट है वो अलग से दिया हुआ मैं दिखाता हूँ आपको। ये मीन वाइल पहले एक सीट को कवर कर लेते हैं। यहाँ पे जो बक्कल्स हैं वो कुछ इस तरीके के दिए हुए हैं जिसके इसके अंदर से निकाल के बच्चे को बकल अप किया जा सकता है यहाँ पे। और इनकी क्वालिटी जो है ना, वो ठीक ठाक सी क्वालिटी है, कुछ ज़्यादा अच्छी तो मैं नहीं कह सकता इनको कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है। और यहाँ पे इस साइड में यहाँ पे ये बटन्स देख सकते हो, इनको लूज़ करके बेसिकली आप क्या कर सकते हो कि ये जो हैंडल है इसको ऊपर लेके आ सकते हो ताकि बच्चे को कैरी करना हो तो आप कर सकते हो इसको। तो दोनों साइड से मैं इसको लूज़ कर देता हूँ तो आपको दिखा दूँ लूज़। इसके साथ साथ यहाँ पे इसकी बैक साइड में आप देख सकते हो स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके का बना हुआ है, प्लास्टिक ये है यहाँ पे प्योरली एक्सपोज्ड है। और ये स्क्रूज वगैरह है यहाँ पे कुछ कुछ लगे हुए हैं आप देख सकते हैं। और ये वाला स्टैंड है, ये छोटा भालू जो है ये आपको फ्री में इसके साथ मिलता है। और भी खिलौने आप टांगना चाहो तो इसके ऊपर टांग सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ एक बार ज़रा इसको। दोनों साइड से मैंने लूज़ कर दिया। लूज़ करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसको पकड़ के आप आराम से यूँ ऊपर की साइड उठा पाएंगे। और ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से रॉकिंग चेयर जो है बच्चे की बन जाएगी। इसके आप खिलौने वगैरह इसके ऊपर टांग सकते हो। ये देखिए, तो भैया रॉकिंग चेयर तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है। बाकी जो इसके फीचर्स हैं या बच्चा कितना खुश होता है इस पर वो तो हम आर्या ही बता पाएगी, हम तो क्या बता पाएंगे। तो नीचे मैं एक बार कर, एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे इसको ग्राउंड पे रखता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि ये कितनी रॉकिंग कर रही है बिना बच्चे के। मतलब ये देखो, एक बार हिलाने के बाद ना इतनी देर तक ये हिल पा रही है। बच्ची को लटाएंगे इसमें, सेकेंडरी काम पहले कर लेते हैं, बाकी जो चीज़ें बच गई। ये एक फ्रेम है एज ए bouncer, अगर इसको काम करवाना हो, यहाँ पे थोड़ी सी रबर की प्रोटेक्शन दी हुई है ताकि ये डायरेक्ट जो मेटल है वो ज़मीन पे ना टिके और डायरेक्ट आवाज़ें भी ना करे ज़्यादा। तो यहाँ पे और यहाँ पे इसमें प्रोटेक्शन दी हुई है। और ये वाले जो है ना फ्रेम्स बेसिकली ये यहाँ पे फिट हो जाते हैं इस जगह पे। चलिए जी, इनको भी मैं फिट कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ एक बार। तो ये जो स्टैंड था इसका, ये मैंने इसके साथ फिट कर दिया। आप देख सकते हो पूरी मतलब यहाँ से कुछ इस तरीके से ये फिट हो गया है। कोई स्क्रू वगैरह टाइट नहीं करने पड़ते, इजीली मतलब ये इंस्टॉल हो जाता है। और ये इंस्टॉल होने के बाद कुछ इस तरीके की बाउंसिंग ये कर सकता है। तो ये जो शीट है ना, इसके ऊपर का जो मटेरियल था ये मैंने पूरा अलग कर लिया है और अब मैं आपको दिखा भी सकता हूँ पास से। और यहाँ पे जो ये जो ये वाला है, अब अगर इसको एज ए बाथिंग के लिए आप यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे प्रोटेक्शन दी हुई है अलग से, ताकि स्क्रूज वगैरह जो है बच्चे के ना लग जाएं। बट ये प्रोटेक्शन जो है ना, ये सेटिस्फैक्ट्री सी लग तो रही है। बाकी लॉन्ग टर्म में मैं कभी कुछ नहीं करना चाहूँगा इसे, क्योंकि थोड़े दिन यूज़ करेंगे तभी पता लगेगा, या बाथिंग के लिए अगर इसको यूज़ करेंगे तभी कुछ कह पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मटेरियल है ये बेसिकली चिपका हुआ है इसके ऊपर, वही सेम मटेरियल नॉन स्किड वाला मटेरियल है। और ये यहाँ पे यहाँ पे भी पूरे इस पर लगा हुआ है, जो इस पर चिपका हुआ है। मतलब बच्चा यहाँ पे आराम से लेट के नहा सकता है, पैर इस साइड निकल जाएंगे यहाँ पे। और बाकी तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हैंगिंग के लिए जो है, झूला बनाने के लिए इसको यहाँ पे हुक्स दिए हुए हैं इस साइड में, कुछ इस तरीके के हुक हैं। यहाँ पे एक हुक यहाँ पे मिलेगा आपको और दूसरा हुक जो है इस साइड है। और ये जो रस्सी थी इसको मैं निकाल लेता हूँ और आपको दिखा भी देता हूँ कि किस तरीके से ये लगेगा। तो अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो रस्सियाँ थी जो हमें साथ मिली थी, वो वो जो रस्सियाँ हैं मैंने यहाँ पे हैंग कर दी हैं और वो कुछ किस तरीके से हैंग होंगी वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे। और छत पे अगर हुक लगा हो कोई तो भैया ये बड़ी काम आएंगी, एक झूले की तरह इसको यूज़ किया जा सकता है। और मतलब ऐसी बात नहीं कि बड़े आराम से ये कुछ निकल जाएंगी या बच्चे के गिरने का कोई डर नहीं है। यहाँ पे काफ़ी मजबूत ये लॉक्स लग रहे हैं। एडिशनल प्रोटेक्शन के लिए देखो स्क्रू से इसको लॉक किया गया कि ओनली प्लास्टिक पे बेस्ड नहीं है, स्क्रू भी साथ में लगाए हुए हैं। ये एक बॉक्स है, म्यूज़िकल बॉक्स जिसको बोला गया है। तो इसको ज़रा ओपन करते हैं, इसमें क्या कुछ खास मिलता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो बॉक्स ओपन हुआ है इसमें यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, इसको ऐसे प्रेस करके म्यूज़िक बजेगा कुछ, वो कैसा बजेगा मैं इस बैटरी को यूज़ करके फिर आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर हैंगिंग मतलब इसको झूला बनाने के लिए ये रस्सियाँ दी हुई है। पहले मेरे को लगा था रस्सियाँ नहीं है, लेकिन इस बॉक्स के अंदर थी भैया। बहुत ही बढ़िया काम कर दिया ये तो। रस्सियाँ भी खोल के दिखाएंगे कैसी है। और इसके अंदर एक स्क्रू है, स्क्रू के साथ साथ ये मेरे को लग रहा है यहाँ पे ये स्क्रू फिक्स होगा इस साइड में, एक स्क्रू और निकला है इसमें, और एक ये mosquito net है, ये भी निकाल लेते हैं इसमें से। हम्म, तो ये स्क्रू mosquito net हो गया, इसको भी ओपन करके क्वालिटी दिखाऊंगा इसकी। और ये दो स्क्रू की हेल्प से ये इसकी बैक साइड में जो है फिट हो जाएगा। ये कुछ जगह जो इसकी है वो मिलेगी आपको, ये इस जगह फिट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। दो स्क्रू दिए हुए हैं, मैं ज़रा स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। जो ये बॉक्स था वो मैंने यहाँ पे सेट कर दिया इसको। एक दो स्क्रू लगते हैं बेसिकली, आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक स्क्रू यहाँ पे ऊपर की साइड से और एक यहाँ अंदर वाली साइड से आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है जिससे ये स्क्रू जो है टाइट हो जाता है और ये बॉक्स जो है यहाँ पे फिक्स हो जाता है। और यहाँ पे आप स्टोरेज कर सकते हैं, ये रस्सियाँ वगैरह संभाल के रखना चाहो तो यहाँ पे रख सकते हैं, mosquito net या कुछ अपना सामान अगर इसको बाहर लेके जाते हो, आप ट्रैवल कर रहे हो तो ये एज Storage Box काम आ सकता है, बच्चे को सामान रखा जा सकता है। सबसे पहले काम कर लेते हैं, इसको ज़रा बजा के देखते हैं क्या कुछ ट्यून्स इसमें अवेलेबल है। और बैटरी भैया इसमें प्री इंस्टॉल्ड है तो कुछ नहीं करना आपको, बस ये एक प्रोटेक्शन दी हुई है, इसको निकालना है और इसको ज़रा बजा के देखते हैं।
ऐसे होगी।
तो भैया काफ़ी शोर मचाता है ये और बच्ची इसकी आवाज़ दूर से सुन के एक्टिव हो गई थी। एक चीज़ मेरे को मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ, इसमें कोई हरियाणवी, पंजाबी या फिर आपको हिंदी गाने नहीं मिलेंगे। ये तीन जो भी है, ये ट्यून्स जो हैं वो इंग्लिश वाली ही मिलेगी। और मतलब वो चाँद माड़ा, चाँद वाला मुखड़ा वाला गाना होता है तो शायद और मज़ा आ जाता है इसमें। बट भैया कोई इसमें आप कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते, जो प्री इंस्टॉल्ड है वही चीज़ मिलेगी आपको। एक बार बटन दबाते हैं तो प्ले हो जाता है, दूसरा दबा देंगे दूसरा हो जाएगा प्ले, और तीन इसमें ट्यून्स जो आपको मिलती है जो मैंने आपको बजा के दिखा दिए। चलिए जी, बाकी काम भी अब कर लेते हैं। एक चीज़ जो बच गई थी वो मैं आपको दिखाना चाहता था, वो था इसका mosquito net जो इसके अंदर मिला था। या ये इस साइज़ के कुछ होल्स वाला आपको mosquito net मिल जाता है। यहाँ पे आपको शायद अच्छे से दिख जाएगा, ये देखिए इस तरीके का mosquito net आपको मिलता है इसके अंदर। तो हाफ पे ये जो Brown वाला कपड़ा है ना, ये प्री इंस्टॉल्ड इसमें होता है, यहाँ पे इसको लगाना होता है और बाकी हाफ में mosquito net लगता है। मैं आपको ज़रा निकाल के दिखाऊंगा तो आपको समझ आ जाएगा। यहाँ से कुछ इस तरीके से हटाएंगे और ये देखिए, ये मैंने mosquito net जो है निकाल दिया है। यहाँ पे इलास्टिक लगा हुआ है कॉर्नर पे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से ये फिट हो जाता है इसमें। इसको मैं साइड में हटाऊँगा तो ये वाला जो कपड़ा है ना, यहाँ पे ये देखो, ये इलास्टिक इसमें दिया हुआ है, दोनों साइड से ये फिक्स किया जा सकता है, जैसे इस साइड से भी और यहाँ पे इस साइड पे दिया हुआ है। और उसके बाद इस कपड़े को हटा के आप बाहर की साइड यहाँ पे फोल्ड करके छोड़ सकते हो। ये लो बच्ची सुला दी है, पूरे चार महीने पाँच छः दिन की बच्ची है ये। और सजेस्टेड है कि एक महीने से लेके आप एक साल तक के बच्चे को इसमें लेटा सकते हो। अभी बच्ची देखो थोड़ी थोड़ी हिल रही है ना, मतलब कितनी हिल रही है, मूवमेंट जो है बहुत ही कम है बच्ची की, बट स्टिल ये जो है ना बाउंस कर रहा है अपने आप। और थोड़ा मैं रोक के दिखाता हूँ आपको अच्छे से, ये आप शायद फील कर पा रहे होंगे यहाँ पे। बच्ची क्या फील कर पा रही है अभी? अच्छा लग रहा है आपको? खुश लग रही है। और यहाँ पे ये वाला जो है बेल्ट जो लग गया है, तो इससे ही बच्ची का ये है कि बस Soft जो है सपोर्ट भी मिल गया और नीचे गिरने का डर नहीं है। बट चार महीने के होते हुए भैया पैर वहाँ पहुँच गए, तो मेरे को लग रहा है एक साल तक मुश्किल मुश्किल से काम चलेगा। बट अब जो है बाउंसिंग आप देख सकते हो कि मैंने टच नहीं किया है, बच्चा अपने आप ही खेल रहा है, तो भी ये बढ़िया से बाउंस कर रहा है, मतलब सफिशिएंट है इतना बाउंस तो बच्ची के लिए। बाकी थोड़ा हाथ से करवा के देखते हैं एक बार। ये देखो मैंने थोड़ा सा हाथ का प्रेशर डाला और ये बाउंस कर रहा है, तो इतना सा बाउंस जो है ये चलता रहेगा। अब बाकी डिपेंड करता है बच्चे पे, जितना ज़्यादा बच्चा एक्टिव होगा बाउंस भैया उतना ही ज़्यादा रहेगा। अभी तक गिरने गुरने का तो कोई डर नहीं लग रहा, मतलब क्योंकि सॉलिड प्रोडक्ट है वैसे तो। देख सकते हो आप, अगर लेफ्ट राइट भी मैं इसको खींच रहा हूँ ना तो भी ये बैंड नहीं हो रहा है यहाँ से, क्योंकि अच्छी सपोर्ट जो है ये मेटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे लगता है दस बारह किलो तक के बच्चे को तो ये आराम से झेल लेना चाहिए। बाकी अभी इसका जो वेट है वो सात साढ़े सात किलो के लगभग इसका वेट है। तीन चार किलो का सारा टोटल इस प्रोडक्ट का वेट है और सात किलो की बच्ची होगी, दस ग्यारह तो वैसे ही होगा, लेकिन बच्चा दस ग्यारह किलो तक होगा तो शायद ये झेल जाएगा। एक काम करते हैं, जो bouncer है इसको हटाते हैं अब और देखते हैं कि रॉकिंग वाला फीचर इसका कैसा काम करता है और कितना काम करता है। तो बाउंसिंग एक बार फिर से दिखा देता हूँ आपको। दोस्तों ये जो स्टैंड है मैंने निकाल दिया है और मैं फिर से बताता हूँ, ये स्टैंड काफ़ी सॉलिड है। मतलब इस प्रोडक्ट को ये प्लास्टिक वाले पार्ट देख के थोड़ा सा हल्का लगता है, लेकिन ये वाला ना काफ़ी एकदम बढ़िया से है और मतलब वज़न जो है ना, मेन वेट जो है ना पूरे बॉक्स में इसी चीज़ का था। अब ये हटा दिया है हमने, हटाने के बाद बच्ची लेटा दी है और लेटाने के बाद आप देख सकते हो कि कितनी की ये रॉकिंग कर पाएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो बच्ची थोड़ा बहुत हिल रही है, खिलौनों के साथ ऊपर रेटल्स वगैरह आप अगर आप लगाओगे तो उनके साथ अगर खेलेगी तो ये इतना सा मूवमेंट जो है ना ये इसमें होता ही रहेगा। और अगर आप हाथ से हिलाते हैं इसको तो कुछ इतना सा मूवमेंट होगा, लगभग आठ सात बार ये हिल जाता है। बट मेरे को लग रहा है हमारे हिलाने से ज़्यादा तो अगर बच्ची पैर मारती है ना तो ये ज़्यादा ज़्यादा अच्छे से हिल रहा है।
Hello baby.
दोस्तों ये जो goyal कंपनी का rocker है ना, इसका एक ड्रॉबैक मतलब हमें लगा, हो सकता है आपको ना लगे वो, क्योंकि वो बच्चे के स्लीपिंग पैटर्न पर डिपेंड करता है। तो अभी इसका जो स्लीपिंग पैटर्न है वो ये है कि भैया ये अपने हाथों को ऐसे ही सीधे करके सोती है दोनों साइड, मतलब जैसे चादर या कंबल में रखेंगे तो भी बाहर रखने पड़ते हैं। बट इस rocker में क्या हो रहा है कि ये डेप्थ जो है ना इसकी थोड़ी ज़्यादा है, तो इसके कारण ये हाथ अपने सीधे कर ही नहीं पा रही। क्योंकि और दूसरी चीज़ कि अभी ये चार महीने की हुई है तो भी इसके दोनों साइड में ना स्पेस कम है, आप देख सकते हैं बिल्कुल ही कम स्पेस है, तो मतलब बच्चे को खुलने की जगह नहीं मिल रही है बिल्कुल भी। तो ये थोड़ा सा मेरे को ड्रॉबैक लगा, बाकी भैया आप बता देना। तो उम्मीद है ये बेबी rocker का वीडियो जो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो भैया लाइक कर देना, और इस rocker को आप खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहाँ पे क्लिक करके बड़े आराम से आप इसको खरीद पाएंगे और बच्चा आपका भी ऐसे खुश रह सकता है। तो ये एक सस्ता और टिकाऊ rocker हो सकता है आपके बच्चे के लिए।